Education policy में आया बहुत बड़ा बदलाव। तो दोस्तों, ये खबर आजकल आप बहुत सुन रहे होंगे कि जो हमारी Education Policy है उसको पूरी तरह से चेंज कर दिया गया है। तो आज मैं इस वीडियो में आपको बताऊंगी कि जो नई शिक्षा नीति आई है, जो new Education Policy आई है 2020, उसमें क्या-क्या चेंजेस आए हैं। दोस्तों, मैं प्रिया सैनी और आपका मेरे चैनल Journey of Aim में बहुत-बहुत स्वागत करती हूँ। दोस्तों, मेरी आज की वीडियो नई शिक्षा नीति 2020 के ऊपर है, जिसमें मैं आसान तरीके से आपको जो जो Education Policy में जो जो चेंजेस आए हैं वो सब मैं आपको बताऊंगी। तो चलिए शुरू करते हैं Education Policy और इसका इतिहास कि ये पॉलिसी कहाँ से शुरू हुई थी, पॉलिसी सिस्टम शुरू कब हुआ था। तो चलिए देखते हैं। नई शिक्षा नीति 2020 भारत की शिक्षा नीति है, ठीक है। तो इसे भारत सरकार द्वारा 29 जुलाई 2020 को घोषित कर दिया गया था। यह भारतीय शिक्षा प्रणाली को 1986 में जारी हुई थी। ये उसके बाद से पहला बदलाव आया है जब कोई नई शिक्षा नीति लाई गई है। सबसे पहले 1986 में शिक्षा नीति आई थी, उसके बाद यह दूसरा बदलाव है। दोस्तों, ये चर्चा में क्यों है? हाल ही में केंद्र सरकार ने राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020, नेशनल Education Policy 2020 को मंजूरी दे दी है। नई शिक्षा नीति 34 वर्ष पुरानी राष्ट्रीय शिक्षा नीति 1986, नेशनल पॉलिसी ऑफ एजुकेशन, जिसकी शॉर्ट फॉर्म NPE है, 1986 को प्रस्थापित करेगी। तो ये चर्चा में इसलिए है क्योंकि यह नए बदलाव आए हैं। जो हमारा एजुकेशन सिस्टम है उसको पूरी तरह से चेंज कर दिया गया है। जो इसकी पृष्ठभूमि है, जो इसका इतिहास है, उसकी ओर ध्यान दे तो भारतीय संविधान के नीति निर्देशक तत्वों में कहा गया है कि 6 से 14 वर्ष तक के बच्चों के लिए अनिवार्य एवं निःशुल्क शिक्षा की व्यवस्था की जाए। 1948 में डॉक्टर राधाकृष्णन की अध्यक्षता में विश्वविद्यालय शिक्षा आयोग का गठन हुआ था। तभी से राष्ट्रीय शिक्षा नीति का निर्माण होना शुरू हो गया था। कोठारी आयोग 1964 से 1966 की सिफारिशों पे आधारित 1968 में पहली बार महत्वपूर्ण बदलाव वाला प्रस्ताव इंदिरा गांधी के प्रधानमंत्री काल में हुआ था। तो 1968 में शिक्षा नीति को लेकर अलग-अलग कानून बनाए जाने शुरू हो गए थे। दोस्तों, इसके बाद क्या होता है कि अगस्त 1985 में शिक्षा की चुनौती नामक एक दस्तावेज तैयार किया गया, जिसमें भारत के विभिन्न वर्गों, कौन-कौन से वर्ग थे, बौद्धिक, सामाजिक, राजनीतिक, व्यावसायिक, प्रशासनिक आदि ने अपनी शिक्षा संबंधी टिप्पणियां दी।
और 1986 में भारत सरकार ने नई शिक्षा नीति 1986 का प्रारूप तैयार किया। इस नीति की सर्वाधिक महत्वपूर्ण विशेषता यह थी जिसमें सारे देश के लिए एक समान शैक्षणिक ढांचा तैयार किया गया था। शैक्षणिक ढांचे का मतलब होता है दोस्तों कि किस तरह से एक जो बालक है वो एजुकेट होगा, कैसे वो आ, अपनी शिक्षा नीति को पूरी करेगा। तो ये जो थी ये ten plus two plus three था। टेन टेंथ करेगा प्लस टू ट्वेल्थ और फिर थ्री जो तीन साल की हम डिग्री लेते हैं कि संरचना को अपनाया था। तो पूरे देश में यह नीति ही लागू थी। इसे राजीव गांधी के काल में जारी कर दिया गया था। इस नीति में 1992 में संशोधन किया गया। 2014 के आम चुनाव में भारतीय जनता पार्टी के चुनाव घोषणा पत्र में एक नवीन शिक्षा नीति बनाने का विषय शामिल था। 2019 में मानव संसाधन विकास मंत्रालय ने नई शिक्षा नीति के लिए जनता से सलाह मांगना शुरू किया कि शिक्षा नीति में क्या-क्या चेंजेस करने चाहिए, किस तरह से उसमें बदलाव लाने चाहिए। तो यह राय जनता से लेनी उन्होंने शुरू कर दी थी। एक तरह से बोला जाए तो ये एक तरह का सर्वे था। अब देखिए जो नई शिक्षा नीति आई है इसके प्रमुख बिंदु क्या हैं, क्या-क्या चीज़ें हुई हैं, क्या-क्या चेंजेस आए हैं, तो चलिए देखते हैं। राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 में शिक्षा की पहुंच, समानता, गुणवत्ता, व्ययहीन शिक्षा, उत्तरदायित्व जैसे मुद्दों पर विशेष ध्यान दिया जाएगा। इसमें जो समानता है उसको ध्यान में रखकर गुणवत्ता, अच्छी गुणवत्ता की शिक्षा प्रदान की जाएगी। नेक्स्ट आता है नई शिक्षा नीति के निर्माण के लिए जून 2017 में पूर्व इसरो प्रमुख डॉक्टर के कस्तूरी रंगन की अध्यक्षता में एक समिति का गठन किया गया था। इस समिति ने मई 2019 में राष्ट्रीय शिक्षा नीति का मसौदा तैयार कर दिया था। तो ये चीज़ याद रखिएगा, 2017 में जो एक नीति बनाई गई थी उसे 2019 में राष्ट्रीय शिक्षा नीति का मसौदा प्रस्तुत किया था। राष्ट्रीय शिक्षा नीति नेशनल Education Policy 2020 वर्ष 1968 और वर्ष 1986 के बाद स्वतंत्र भारत की तीसरी शिक्षा नीति है। तो जब से हमारा देश स्वतंत्र हुआ है तब के बाद से ये तीसरी शिक्षा नीति हमारे सामने आई है। तो इतने सालों बाद यह परिवर्तन हुआ है, तो ये जानना बहुत ही ज़रूरी हो जाता है कि हमारे देश में, हमारी एजुकेशन में क्या-क्या परिवर्तन कर दिए गए हैं। NEP 2020 के तहत केंद्र एवं राज्य सरकार के सहयोग से शिक्षा क्षेत्र के देश में जीडीपी के सिक्स परसेंट जी डी पी मतलब ग्रॉस डेवलपमेंट प्रोडक्ट, जिससे हिस्से के बराबर निवेश का लक्ष्य रखा है। इसमें सिक्स परसेंट निवेश किया जाएगा, इन्वेस्ट किया जाएगा। नई शिक्षा नीति में वर्तमान में सक्रिय टेन प्लस टू, जो कि आप सब जानते होंगे कि शैक्षणिक मॉडल के स्थान पर शैक्षणिक पाठ्यक्रम को five plus three plus three plus four प्रणाली के आधार पर विभाजित कर दिया है। दोस्तों, आप सोच रहे होंगे कि five plus three plus three plus four होता क्या है, तो ये भी मैंने विस्तार से आपके लिए रखा है। तो स्कूलों में टेन प्लस टू फॉर्मेट के स्थान पर five plus three plus three plus four format को शामिल किया जाएगा। इसके तहत पहले पाँच साल में प्री प्राइमरी स्कूल के तीन साल और कक्षा एक और कक्षा दो सहित फाउंडेशन स्टेज शामिल होंगे, जिसमें पहले जहां सरकारी स्कूल कक्षा एक से शुरू होते थे, वहीं अब तीन साल के प्री प्राइमरी के बाद कक्षा एक शुरू होगी। ये बहुत बड़ा चेंज कर दिया गया है। इसका एक उद्देश्य दोस्तों ये है ताकि बच्चे का बेस मजबूत हो। इसके बाद कक्षा तीन से पाँच के जो तीन साल शामिल हुए हैं, इस तीन साल का मिडिल स्टेज आएगा, यानी इसके बाद मिडिल स्टेज सिक्स टू एट्थ की कक्षा रखी है। ठीक है, जो हमने पढ़ रहे हैं फाइव प्लस थ्री प्लस थ्री, अब आता है फोर। तो छोटे जो हमारा फोर्थ स्टेज है उसमें नाइन्थ से लेके ट्वेल्थ तक का चार साल का होगा। पहले ग्यारहवीं कक्षा में जो स्टूडेंट्स थे उन्हें विषय चुनने की आज़ादी थी, लेकिन अब यह आज़ादी नाइन्थ क्लास में दे दी है। वह अब ये आज़ादी पहले ही ले सकेंगे, अपने मन पसंद जो उनका विषय है उसमें आगे तक अपनी पहुंच पहुंचा सकेंगे, उसके बारे में समग्र जानकारी ले सकेंगे। नेक्स्ट आता है तकनीकी शिक्षा, भाषाई बाध्यता को दूर करना, दिव्यांग छात्रों के लिए शिक्षा को सुगम बनाने आदि के लिए तकनीकी के प्रयोग को बढ़ावा देने पर बल दिया गया है कि जो तकनीकी शिक्षा है, टेक्निकल एजुकेशन है, उसको बढ़ावा दिया जाएगा। दो दिव्यांग छात्र हैं उनके लिए भी शिक्षा के अलग-अलग अथक प्रयास किए जाएंगे। नेक्स्ट दोस्तों आता है इस शिक्षा नीति में छात्रों में रचनात्मक सोच, तार्किक निर्णय, नवाचार की भावना को प्रेरित करने पर भी बल दिया गया है। ठीक है, ताकि उनका मानसिक विकास हो सके, इसलिए अलग-अलग चीज़ें एजुकेशन सिस्टम में शामिल कर दी गई हैं। अब देखिए नेक्स्ट हमारा आता है एम एच आर डी के नाम में परिवर्तन। तो जो हमारा एम एच आर डी है, ministry of human resources development, इनके नाम को पूरी तरह से बदल दिया गया है। अब कैबिनेट द्वारा मानव संसाधन विकास मंत्रालय का नाम बदलकर शिक्षा मंत्रालय एजुकेशन मिनिस्ट्री करने की मंजूरी दे दी है। तो आपसे क्वेश्चन भी आ सकता है, जो भी कंपटीशन एग्जाम की जो व्यक्ति तैयारी कर रहा है उसके लिए यह जानना बहुत ज़रूरी है। NEP 2020 के तहत MHRD का नाम बदलकर शिक्षा मंत्रालय करने का उद्देश्य, what is the aim, purpose क्या है? तो उनका पर्पस है शिक्षा और सीखने, एजुकेशन एवं लर्निंग पुनः अधिक ध्यान आकर्षित करना, ताकि जो बच्चे हैं उनका ध्यान ज़्यादा आकर्षित हो सके, उनकी लर्निंग पावर अच्छी की जा सके। तो ये जो MHRD है इसका नाम शिक्षा मंत्रालय कर दिया गया है। ये हमारे यहाँ बहुत बड़ा चेंज हुआ है। अब देखिए प्राथमिक शिक्षा है, जो प्रारंभिक शिक्षा है, उसमें क्या चेंज हुआ है? तो तीन वर्ष से आठ वर्ष आठ वर्ष तक की जो आयु के बच्चे हैं उनके शैक्षणिक पाठ्यक्रम का दो भागों में विभाजित कर दिया है। वो जो पढ़ेंगे अब उन्हें दो भागों में विभाजित कर दिया है। वो दो भाग कौन से हैं? तो जो दो जो बच्चे तीन से छः वर्ष की आयु के बच्चों के लिए आंगनबाड़ी, बाल वाटिका, प्री स्कूल के माध्यम से मुफ्त, सुरक्षित, गुणवत्ता प्रारंभिक बाल्यावस्था देखभाल और शिक्षा, early childhood care and education ECCE की उपलब्धता सुनिश्चित कर दी गई है। इसमें जो क्या होगा दोस्तों, दो ती, तीन से छः साल तक के बच्चे हैं उन्हें पहले आंगनबाड़ी और प्री स्कूल में दाखिला लेना होगा, जिसमें उन्हें प्रारंभिक बाल्यावस्था देखभाल के अंतर्गत उनकी देखभाल भी की जाएगी तथा उनकी शिक्षा पर भी पूरी ध्यान दिया जाएगा। इसके बाद छः वर्ष से जो आठ वर्ष तक के बच्चे हैं, बच्चों को प्राथमिक विद्यालयों में कक्षा एक और कक्षा दो में शिक्षा प्रदान की जाएगी। तो ये एक चेंजेस आया है। इसके बाद प्रारंभिक शिक्षा को बहुस्तरीय खेल और गतिविधि आधारित बनाने की प्राथमिकता दी जाएगी। इसमें बहुस्तरीय अलग-अलग खेलों को भी शामिल कर दिया गया है। ECCE से जुड़े योजनाओं, ECCE का मतलब होता है प्रारंभिक बाल्यावस्था देखभाल और शिक्षा, early childhood care and education से जुड़ी योजनाओं का निर्माण और जो क्रियान्वयन करेगा वो ये मंत्रालय जो मैं बोलने जा रही हूँ वो करेंगे। केंद्रीय मानव संसाधन विकास मंत्रालय, महिला एवं बाल विकास मंत्रालय, स्वास्थ्य एवं परिवार परिवार कल्याण मंत्रालय, जनजातीय मंत्रालय के साझा सहयोग से किया जाएगा। बुनियादी साक्षरता और संख्यात्मक ज्ञान पर भी एक राष्ट्रीय मिशन तैयार किया जाएगा। NEP में MHRD द्वारा बुनियादी साक्षरता और संख्यात्मक ज्ञान पर एक राष्ट्रीय mission, national mission of foundational literacy and numeric की स्थापना की मांग की गई है। ठीक है, तो राज्य सरकारों द्वारा 2025 तक प्राथमिक विद्यालयों में कक्षा तीन तक के सभी बच्चों में बुनियादी साक्षरता और संख्यात्मक ज्ञान प्राप्त करने के लिए इस मिशन के क्रियान्वयन की योजना तैयार की जाएगी। तो 2025 तक यह जो मिशन है इसे पूरी तरह से तैयार कर दिया जाएगा।
इसके बाद आता है भाषाई विविधता। जो हमारी भाषा है उसमें क्या-क्या चेंज किया गया है, उसके संरक्षण के लिए क्या-क्या चेंज हमारी एजुकेशन में कर दिया गया है। तो NEP 2020 में कक्षा पाँच से पाँच की शिक्षा में मातृभाषा, स्थानीय या क्षेत्रीय भाषा के अध्यापन के माध्यम के रूप में अपनाने पर बल दिया गया है। साथ ही इस नीति में मातृभाषा को कक्षा आठ और आगे की शिक्षा के लिए प्राथमिकता देने का सुझाव दे दिया है कि आठ, कक्षा आठ तक अपनी मातृभाषा पढ़ना अनिवार्य है। यह एक बहुत बड़ा चेंज किया गया है। स्कूली और उच्च शिक्षा में छात्रों के लिए संस्कृत और अन्य प्राचीन भारतीय भाषाओं का विकल्प उपलब्ध होगा। या तो वो संस्कृत ले सकते हैं या प्राचीन भाषा। प्राचीन भाषा का जो मतलब है दोस्तों, वो हमारी पाली, प्राकृत, ब्राह्मी, ये जो हमारी बौद्ध धर्म से चली आ रही जो प्राचीन समय की भाषाएं थे उनका वो चुनाव कर सकेंगे, ताकि जो हमारी धरोहर चली आ रही है वो कहीं विलुप्त ना हो जाए, वो कहीं नष्ट ना हो जाए। तो इसको देखते हुए ये चेंज किया गया है। या तो स्टूडेंट संस्कृत का चुनाव कर सकते हैं या जो हमारी अन्य भारतीय भाषाओं का विकल्प है उनमें से कोई भाषा का चुनाव अपनी एजुकेशन में कर सकते हैं। बधिर छात्रा छात्र छात्राओं के लिए राष्ट्रीय और राज्य स्तर पर पाठ्यक्रम सामग्री विकसित की जाएगी तथा भारतीय संकेत भाषा इंडियन सिंग लैंग्वेज को पूरे देश में मान्यकृत किया जाएगा। साइन साइन के माध्यम से जो लैंग्वेज जारी होती है उसे मान्यता दे दी गई है, ताकि जो बधिर छात्राएं हैं, जिन जो शारीरिक रूप से पूरे कुशल नहीं हैं, उनके लिए यह चेंज किया गया है। NEP 2020 के तहत भारतीय भाषाओं के संरक्षण और विकास के लिए भारतीय अनुवाद और व्याख्यान संस्थान Indian Institution of Translate and Interpretation IITI में फारसी, पाली, प्राकृत के लिए राष्ट्रीय संस्थान किए जाएंगे। जैसा कि मैंने आपको अभी बताया है कि जो हमारी भारतीय भाषाओं के विकल्प हैं उनको शामिल किया जाएगा, तो उसी को देखते हुए अलग-अलग एजुकेशन नेशनल इंस्टीट्यूट खोले जाएंगे। तो ये एक बहुत बड़ा चेंज हुआ है हमारी Education Policy में। दोस्तों इसके बाद आता है पाठ्यक्रम और मूल्यांकन से जुड़े क्या-क्या पाठ्यक्रम होगा, किस-किस तरह से एजुकेशन में हमारी क्या-क्या चीज़ें शामिल होगी। तो इस नीति के अंतर्गत जो कला है, विज्ञान है, उनमें कोई विशेष चेंज नहीं किया गया है। कक्षा छः से ही शैक्षणिक पाठ्यक्रम में व्यावसायिक शिक्षा को शामिल कर दिया गया है, ताकि जो व्यावसायिक शिक्षा है उसकी भी जानकारी दी जाएगी। इसमें इंटर्नशिप की व्यवस्था की जाएगी। तो दोस्तों ये बहुत अच्छी व्यवस्था है जिसमें जो छात्र है वो अपनी रुचि के अनुसार किसी भी व्यावसायिक शिक्षा का लाभ उठा सकेंगे। राष्ट्रीय शिक्षा अनुसंधान और प्रशिक्षण परिषद, National Council of Education Research and Training NCERT द्वारा स्कूल शिक्षा के लिए राष्ट्रीय पाठ्यक्रम रूपरेखा national cellular framework of school education NCFSE 2020-21 तैयार की जाएगी। तो NCERT की जगह NCFSE का पाठ्यक्रम रूपरेखा तैयार कर दी गई है। तो ये भी एक बहुत बड़ा चेंज था। NEP 2020 में छात्रों के सीखने की प्रगति को बेहतर जानकारी और नियमित रचनात्मक आकलन प्रणाली को अपनाने का सुझाव दे दिया गया है। इसके बाद छात्र कक्षा तीन, पाँच और आठ के स्तर पर स्कूली परीक्षाओं में भाग लेंगे, जिन्हें उपयुक्त प्राधिकरण द्वारा संचालित किया जाएगा। छात्रों को समग्र विकास लक्ष्य को ध्यान में रखते हुए कक्षा 10 और 12वीं की परीक्षाओं में बदलाव किए गए हैं। जो हमारा बोर्ड हो, होता था कक्षा टेंथ और कक्षा ट्वेल्थ का, इसमें भविष्य में सेमेस्टर सिस्टम की प्रणाली शुरू कर दी है। सेमेस्टर सिस्टम होता है दोस्तों, हर छः महीने बाद एक पाठ्यक्रम तय कर दिया जाता है, उस पाठ्यक्रम का हर छः महीने बाद फाइनल एग्ज़ाम हो जाता है। तो एक सेमेस्टर में अलग एजुकेशन और एक सेमेस्टर में अलग पाठ्यक्रम, ऐसे होता है। अलग अलग सिलेबस एक साल दो भागों में बट जाता है। बहुविकल्पीय प्रश्न आदि जैसे सुधारों को शामिल किया गया है। ये जो इनके सेमेस्टर एग्जाम भी होंगे और बहुविकल्पीय प्रश्न उत्तर पर यह परीक्षा आधारित रहेगी। दोस्तों, इसके बाद छात्रों की प्रगति और मूल्यांकन के लिए मानक निर्धारण निकाय के रूप में परख नामक एक राष्ट्रीय आकलन केंद्र की स्थापना की गई है। नेशनल असेसमेंट सेंटर, जो कि सारी रूपरेखा और मूल्यांकन छात्रों की प्रगति पर ध्यान रखेगा। तो ये चीज़ याद रखिएगा। इसके बाद छात्रों की प्रगति के मूल्यांकन तथा छात्रों को अपने भविष्य से जुड़े निर्णय लेने के लिए सहायता प्रदान करने के लिए कृत्रिम बुद्धिमत्ता आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस एआई आधारित सॉफ्टवेयर का प्रयोग कर सकेंगे। जो छात्र हैं, यदि उन्हें अपनी प्रगति और अपने भविष्य से संबंधित कोई भी असमंजस है या कोई भी सवाल है, तो वो कृत्रिम बुद्धिमत्ता ऐप, जो एक आर्टिफिशियल ऐप सॉफ्टवेयर लॉन्च किया जाएगा, उसमें वह अपनी सारी उलझन सुलझा सकेंगे। अब देखिए शिक्षण प्रणाली से जुड़े हुए सुधार कि शिक्षण प्रणाली में क्या-क्या सुधार किए गए हैं। तो शिक्षकों की नियुक्ति में प्रभावी और पारदर्शी प्रक्रिया का पालन तथा समय-समय पर लिए गए कार्य प्रदर्शन आकलन के आधार पर पदोन्नति होगी। तो उनकी जो पदोन्नति होगी तो वो इसी के आधार पर होगा। तो ये आप याद रखिएगा, जैसा वो कार्य करेंगे उसी के आधार पर उनकी पदोन्नति की जाएगी।
इसके बाद राष्ट्रीय अध्यापन शिक्षा परिषद वर्ष 2022 तक शिक्षकों के लिए राष्ट्रीय व्यावसायिक मानक national professional standard for teachers NPST का विकास किया जाएगा। राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षा परिषद द्वारा NCERT के परामर्श के आधार पर, जो कि मैंने आपको अभी बताया है, अध्यापक शिक्षा हेतु राष्ट्रीय पाठ्यक्रम रूपरेखा का चुनाव कर दिया गया है। तो NCERT का सिलेबस पूरी तरह से चेंज कर दिया गया है। वर्ष 2030 तक अध्यापन के लिए न्यूनतम डिग्री योग्यता चार वर्षीय और एकीकृत जो बीएड डिग्री का होना अनिवार्य कर दिया है। यदि आप टीचिंग लाइन में जाना चाहते हैं तो आपके लिए बीएड की डिग्री होना नितांत आवश्यक है, उसके बिना आप टीचिंग में अपना भविष्य नहीं बना सकते। नेक्स्ट हमारा आता है उच्च शिक्षा। जो बड़ी शिक्षा है उसमें क्या-क्या चेंज आए हैं, तो हायर एजुकेशन में क्या-क्या चेंज आए हैं, तो एनपीई के तहत राष्ट्रीय शिक्षा जो चेंज हुए हैं, उच्च शिक्षण संस्थानों में सकल नामांकन अनुपात ग्रोस एनरोलमेंटल रेशियो को 26.3% वर्ष 2018 से बढ़ाकर 50% तक करने का लक्ष्य रख दिया गया है। इसमें 3.5 नई सीटों को जोड़ा गया है, तो इतनी नई सीटें जोड़ दी गई हैं। इसके बाद NEP 2020 के तहत स्नातक पाठ्यक्रम में महत्वपूर्ण सुधार किए गए हैं, जिसके तहत तीन या चार वर्ष के स्नातक कार्यक्रम के छात्र कई स्तरों पर पाठ्यक्रम को जोड़ सकेंगे। साथ ही उन्हें उसी अनुरूप में डिग्री और प्रमाण पत्र प्रदान किए जाएंगे, जैसे एक वर्ष के बाद सर्टिफिकेट, दो वर्ष के बाद एडवांस डिप्लोमा, तीन वर्ष के बाद स्नातक की डिग्री और चार वर्ष के बाद शोध के साथ स्नातक। तो ये चेंज हमारे एजुकेशन सिस्टम में किया गया है। विभिन्न उच्च शिक्षण संस्थानों से प्राप्त अंकों या क्रेडिट को डिजिटल रूप से सुरक्षित रखने के लिए एक एकेडमिक बैंक ऑफ क्रेडिट दिया जाएगा, जिससे अलग-अलग संस्थानों में छात्रों के प्रदर्शन के आधार पर उन्हें डिग्री प्रदान की जाएगी। तो जैसा वो अलग-अलग प्रदर्शन करेंगे उसी के आधार पर उन्हें डिग्री दी जाएगी। नई शिक्षण प्रणाली, जो नई शिक्षण नीति आई है, उसके तहत एमफिल जो एक कार्यक्रम होता था उसको पूरी तरह से समाप्त कर दिया गया है। तो एमफिल अब मान्य नहीं होगा, इसे पूरी तरह से हमारे एजुकेशन सिस्टम से हटा दिया गया है। भारतीय उच्च शिक्षा आयोग, तो भारतीय जो हमारा उच्च शिक्षा आयोग है उसमें क्या-क्या है, तो चिकित्सा एवं कानूनी शिक्षा को छोड़कर पूरे उच्च शिक्षा क्षेत्र जो हायर एजुकेशन सिस्टम है के लिए एक एकल निकाय के रूप में भारत उच्च शिक्षा आयोग HECI higher education commission of India का गठन कर दिया गया है। H C H E C I के कार्यों के प्रभावी और पारदर्शितापूर्ण निष्पादन के लिए चार संस्थान और निकायों का निर्धारण किया जाएगा। तो ये चार निकाय कौन से होंगे?
तो ये होंगे विनिमय हेतु राष्ट्रीय उच्च शिक्षा शिक्षा निकाय परिषद, national higher education regulatory council NHERC जिसकी शॉर्ट फॉर्म है, मानक निर्धारण सामान्य शिक्षा परिषद, जनरल एजुकेशन काउंसिल, वित्त पोषण उच्चतर शिक्षा अनु, अनुदान परिषद, हायर एजुकेशन ग्रांट काउंसिल, प्रत्यापन राष्ट्रीय प्रत्यापन परिषद, राष्ट्रीय एक्रेडिटेशन काउंसिल NAC। महाविद्यालयों की संबद्धता पंद्रह वर्षों में समाप्त हो जाएगी और उन्हें क्रमिक स्वायत्तता प्रदान करने के लिए चरणबद्ध प्रणाली की स्थापना की जाएगी। तो उनके लिए एक चरणबद्ध प्रणाली स्थापित कर दी जाएगी। देश में जो आईआईटी और आईआईएम के समकक्ष वैश्विक मानकों के बहुविषय जो शिक्षा एवं अनुसंधान विश्व विश्व जो हमारे विश्वविद्यालय हैं, जो हमारी यूनिवर्सिटीज़ हैं, उनकी स्थापना की जाएगी। तो बहुत सारे आईआईटीज़, आईआईएम और जो अनुसंधान केंद्र हैं, जो अनुसंधान विश्वविद्यालय हैं, वो नए नए स्थापित किए जाएंगे। तो major changes of purpose purpose of NEP 2020 आप देख सकते हैं। ये सारे मैंने आपको पूरी वीडियो में बता दिए हैं। अब अन्य सुधार इसके साथ क्या किए जाएंगे, तो शिक्षा मूल्यांकन योजनाओं के निर्माण और प्रशासनिक क्षेत्र में तकनीकी के प्रयोग पर विचारों के स्वतंत्रता और आदान प्रदान हेतु राष्ट्रीय शैक्षणिक प्रौद्योगिकी मंच national education technology forum NETF नामक एक स्वास्थ्य निकाय भी तैयार की जाएगी। तो ये बहुत सारे सुधार हमारी शिक्षा नीति में हुए हैं। तो दोस्तों, अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें। साथ ही बेल आइकन भी प्रेस कर दें, जिससे जो भी मेरी नई वीडियोस होंगी वो आपको समय पर मिलती रहेंगी। दोस्तों, तब तक के लिए धन्यवाद।